हाई गाईज विलकम बैक तो मैं यूटीब चानल मेरा नाम है शुबिन और आज मैं आपको कुछ ग्लैंजा के बारे में बताने वाला हूँ पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी ग्लैंजा के उपर काफी लोगों को वीडियो पसंद आई और बहुत सारे लोग उसका रिव्यू देख रहे हैं वो काफी लंबी वीडियो थी अराउंड 33 मिनिट्स की वीडियो थी एंड आई रेली लव इट एक बार खरीद ले तो आप खरीदने के बाद प्राइस को मैटर नहीं करते और प्राइस इतना फरक नहीं पड़ता है क्योंकि जब ले लिया आपने उनर्शिप गाड़ी आपकी हो गई है तो फिर प्राइस को देखने की जरूरत नहीं पड़त इस गाड़ी को खरीदने में और इसकी जितनी भी फीचर्स आए हैं सारे आड़ाउन फीचर्स मैंने सब कुछ लिए हैं तो मेरे को एक्जाक्ली वर्थ एट लगता है और मेंको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि बेकार है और जो क्वालिटी इस गाड़ी ने डिलिवर क इस गाड़ी पहले है वो बहुत ही प्रीम है और मैं डेली इस गाड़ी को चला रहा हूं जैसे मैंने अपनी पहले भी बताया और कमेंट सेक्षिन में भी अपने यूट्यूब कम्निटी सेक्षिन में लिख बहुत बहुत अच्छा है लेकिना प्रॉब्लम नहीं है जितनी लोग सोच रहें एसी की वज़े से इस गाड़ी को ना करीदना बिलकुल कोई वह बहुत चोटी थीज़ है आप कंसेडर कर सकते हैं एसी एफेक्टिव है लेकिन आप हलका शीशे बगरा खोलेंगे अंदर की गरम हवा भार जाएगी फिर आप एसी चलाएंगे फुल पर तो क कोई दिक्कत नहीं कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं लेकिन कभी कबार इशु होता है इसी का वह एक्चली है और दो तीन यूट्यूबर्स यह बोल चुके है इसके साथ आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तर आप गाड़ी की एफिशेंसी बढ़ा सकते हैं और जो मैक् 1000 km गाड़ी चला है गलांजा और 29 km के आसपास 28 km के आसपास अवरेज दिकाला है यहां से आप देख सकते हो कि मेरी गाड़ी का आवरेज कितना आ रहा है अराउं 2500 km चल चुकी है तो आप इधर देख सकते हो यह 2500 km लिखा है इतनी चल चुकी है और 15.2 km पर लीटर का अवरे नहीं खरीदें तो बिलकुल सिपर खरी लीजे डिस्क्रिप्शन में मैं एक दो सिपर का लिंक दे दूँगा क्यूंकि सिपर से आपका पानी का इंटेक बहुत बढ़ जाता है विच वेरी गूड आपको मोटा अला तार लगाना पड़ता है पतले तार से आंडरोड आटो पहले मेरे को लग रहा था जब भी मैं USB कनेक्ट करा था हलका सा USB के कनेक्शन में एशू था आप देख सकते हो इदर USB कनेक्टे लिखा आगया और एक जम लगाते ही एक वीडियो प्ले होना शुरू हो गई है एक जन्ने ने मेरे को पूला था कि क्या हम चलते हुए वीडिय क्यों नहीं है और आप स्क्रीन सेवर और लॉक स्क्रीन है वह भी बहुत प्रीमियम क्वालिटी तो स्क्रीन क्वालेटी ये 9 इंचेस का है क्योंकि ग्लैंजा V-Models इसमें काफी अच्छी है इदर भी प्ले करता हूं मैं तो आप देख सकते हो कि काफी अच्छी है वीडि तो डेख सकते हुशायद बहुत अच्छे से WOW आती है ऐसा कुछ भी नहीं है बहुत अच्छी क्वालिटी है वीडियो की तो कुई कोई आपको सोचने की बात शैइंगे काफी बड़ी आती है और इसी केसाद आगे बढ़ते हूं और आपको मैं आगे फ्यूल एफिशेंसी निकालने के बारे में बता तो मैंने यह देखा है कि आपको मैंसे बहुत अच्छा तरीका रहता है और ये काफी गाडियों में आ रही है और किस तरह आप इसको अपने लिए बेस्ट यूटलाइस कर सकते हैं जिससे कि आप मैंसेम अपना फ्यूल एकॉनमी निकाल सके हैं आप इधर देख सकते हैं कि 15.3 का फ्यूल एकॉनमी मेर किसी increase करी है आगे पढ़ते हैं तो मैं आपको इसके बारे में बताता हूं सबसे पहले understand करें तो fuel economy निकालने के लिए आपको बेस्ट रहता है fuel economy सबसे अच्छी निकालने के लिए आपको highway पर अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो आपकी अगर अच्छी करते है और पर थंदेखो अच्छी कतीब मेंस्ची जअए तो अगर फिट्रा आप देखो integration करते हैं तो अगर आप देखो कि मैं अगर ने सबसे और तो वह इसलिए हो जाती है क्योंकि आप जितना ज्यादा एक्षेलरेशन करते हैं और जैसे मैंने छोड़ा अब आप देखो कि फुल हो गया है क्योंकि ना मैं accelerate कर रहा हूं, accelerate नहीं कर रहा है, मतलब कि एंजिन के अंदर कोई भी टेल नहीं जा रहा है, अगर एंजिन में तो कंजम्शन काभ और हुए है, तो आपका average बढ़ रहा है, तो यह रोटीन रहता है, जिस हिसाब से आप अपनी average बढ़ा सकते हो, काडी का तो मै कुछ लोग यह भी कहते हैं, और कंप्री भी क्लीम करती है, कि automatic वाली जो glanza है, वो आपकी manual से जाधा average देती है, लेकिन यह driving style पर बहुत डिपेंड करता है, अगर आपका driving style बहुत अच्छा है, तो आप manual में definitely जाधा average निकाल बहेंगे, as compared to the automatic का, automatic में अगर देखेंगे, तो 16.9 से 17 तक का आपको average मिल सकता है, provided आप highway में चलाएं, और city में जैसे में try करना हूँ, अभी तक मेरी गाड़ी approximately 2000 km के आसफ़स चल चुकी है, और 2000 km काफी एक अच्छा period रहता है यह बताने के लिए, कि आपकी गाड़ी क्या average दे रही है, ऐसा नहीं है कि मेरी गाड़ी कम चली है, तो इसके साथ हमारी गाड़ी का average 15.3 तो मैं expect करता हूँ कि इस city में मैं कूब चलाता हूँ, हलका सा semi highway पे भी चलाता हूँ, तो उस हिसाब से 15.3 के आसफ़स मेरा average देखेंगे, तो अगर यहां पर आप देखेंगे, जो average है, नीचे 469 किलोमीटर जो लिखा आ रहा है, यह है कि total range कितनी है, मेरी गाड़ी कितना चल सकती है, अगर मैं अच्छे से चलाऊँगा, तो यह simply ऐसे calculate होता है, कि आपकी जो तंकी है, उसमें कितना लीटर तेल है, और वो लीटर तेल into the किलोमीटर पर लीटर जो चल सकता है, तो वो यह जच करता है, उससे multiply करकर आपका यह निकलता है कि आपकी गाड़ी कितने किलोमीटर चल सकती है, तो अगर आप देखेंगे अभी 15.3 किलोमीटर पर लीटर है, अगर इसको मैं 15.4 कर देता हूँ, अच्छी तरीके से गाड़ी चला कर, तो आप नीचे देख सकते हो, जैसे 46 469 से 470 हो गया, इसका मतलब यह है कि 469 से 470 होने का यह मतलब है कि अब क्यूंकि फ्यूल एफिशेंसी बेटर हो गई, और धीरे-धीरे अवरेज मेरा इंक्रीज हो रहा है, तो उसने रेंज भड़ा दी, मतलब तो तो कम हुआ है, लेकिन मैं गाड़ी अच्छे से चला रह से 90 किलोमेटर की रेंज पर आप चलाएंगे अगर तो कहते हैं कि बेस्ट आपको आवरेज मिलेगा और जिस एक जनने ने रिव्यू दिया था अप्रॉक्सिमेटली 17 किलोमेटर्स पर आर का 17 किलोमेटर्स पर लीटर का उसका जो आवरेज आ रहा था वो हाइवे पर उसने आपको एक सेट लिखा आ रहा है अगर आप इधर भी दिखते हो तो यहां पर भी आपको देखेगा सेट लिखा हुआ रहा है इसका मतलब है कि मैंने क्रूस कंट्रोल सेट कर रखा है और गाड़ी 63 किलोमेटर्स पर आर पर रेगिलरली चलती रही और इतने ही लेवल को मैं मैं रहती है और आपकी उफिएफिशनसी होती वह इंक्रीव होती है तो यूजिलि अगर आप ऐसे ही रखते हो 67 पर या कोई तो ऐसे गाड़ी की स्पीड मैं इधर से इंक्रीस कर सकता हूं मैंने पैर में कुछ भी नहीं लगा रहा है और अक्सलेरीटर भी नहीं दबा रहा हूं इस को इनुम है simply बस मैं इसको जाहिए लिसे कर नहीं यहाँ से होपर करूँगा तो ऑसकी तेज हो जाएगी आप 17 सपीड और if तो यहां से स्पीड नीचे कर सकता हूं सिपली ऐसे प्रेस करके क्रूज कंट्रोल बेस्ट रहता है वो पताता है आपको कि कौन से लेवल पर चलना जहीं जिससे कि आपको बेस्ट आवरेज मिले काड़ी में इधर आप देख सकते हो कि 473 km हो चुका है मतलब कि मेरा जो ड्रा तो यह चीज है जो मैं आपको बताना चाहरा था अपनी ग्लैंजा में और किस तरह आप इसको यूज कर सकते हैं वेस्ट एफिशेंसी अपनी फ्यूल अपनी गाड़ी निकान लेके लिए तो यह काफी अच्छा तरीका है गाड़ी की रेंज को इंक्रीज कर सकते हैं और ज तो यह चीज कर सकते हैं और कोई भी डाउट से आपको ग्लैंजा के रेलेटेड आप कमुनिटी सेक्शन में भी पूछ सकते मुझसे या फिर कमेंट नीचे तो पूछी सकते हैं इसके लावा डिस्क्रिप्शन देखना ना भूलें वहाँ पर मैंने 4-5 आइटम लिख रख लोगों को पसंद आया है तो आप यह भी कंसेटर कर सकते हैं लेना इससे काड़ी प्रोटेक्टेड रहती है जो चाभी है इसकी और काफी अच्छी लगती है क्योंकि इसकी अंदर जो एक्चली चाभी है उस पर ग्लॉसी फिनिश है और इवेंचली वह ग्लॉसी फिनिश हो जाता है और बहुत गंदा लगता है तो मैं नहीं चाता था इससे कुछ भी चीज खराब लगे ग्लॉसी फिनिश अगर देखो कि इस तरीके की है तो वह अगर स्क्राचे लगके खराब हो जाता है तो बेकार लगता है इसलिए I don't want that to happen and that's about it for this video वीडियो पसने आगी त जाता है